पिछले दो लोकसभा चुनाव से भाजपा के मुकाबले चार शून्य चल रही कांग्रेस इस बार भाजपा को युवा चेहरे के आधार पर पटखनी देने की तैयारी कर रही है। इसके साथ ही हमीरपुर संसदीय क्षेत्र से लोकसभा का प्रत्याशी ऊना जिला से देने को लेकर भी बाकायदा प्रस्ताव पारित हो चुके हैं। सदर विधानसभा क्षेत्र के पूर्व विधायक और वर्तमान में प्रदेश कांग्रेस के उपाध्यक्ष सतपाल सिंह रायजादा को हमीरपुर संसदीय क्षेत्र की पिच पर केंद्रीय मंत्री और दिग्गज नेता अनुराग ठाकुर के खिलाफ उतारने की तैयारी की जा रही है। हमीरपुर संसदीय क्षेत्र से वर्ष उन्नीस सौ छियानवे के बाद कांग्रेस ने हमीरपुर संसदीय क्षेत्र में जीत का स्वाद नहीं चखा है। इस बार युवा नेता सतपाल सिंह रायजादा के दम पर मैदान में उतरने वाली कांग्रेस के जिला अध्यक्ष सहित पूर्व विधायक को बतौर पार्टी प्रत्याशी चुनावी मैदान में उतारने का प्रस्ताव पारित किया है, जिसकी एक प्रति बकायदा पार्टी की प्रदेश अध्यक्ष एवं मंडी लोकसभा क्षेत्र की सांसद प्रतिभा सिंह को भी भेज दी गई है। जिला कांग्रेस के अध्यक्ष राणा रणजीत सिंह ने कहा कि कांग्रेस ने इस बार ऊना जिला के युवा चेहरे को संसदीय क्षेत्र का प्रत्याशी बनाने की ठानी है और इस फैसले से हाईकमान को बकायदा अवगत भी कराया जा रहा है।
हमारी जो है मीटिंग हो चुकी है और एक नाम का ही प्रस्ताव हमने सभी ने एकजुटता से, एक मत से ये प्रस्ताव भेजा है कि इस बार जो है एमपी जो है ऊना से होना चाहिए। और हमारे पूर्व विधायक जो ऊना सदर से विधायक रह चुके हैं श्री सतपाल रायजादा जी का सिंगल नेम हमने ऊना की ओर से भेजा है, क्योंकि ऊना से पहले भी एमपी रह चुके हैं श्री रणजीत सिंह जी जहां जहां से मेंबर पार्लियामेंट रह चुके हैं, मेजर जनरल विक्रम सिंह जी जहां से मेंबर पार्लियामेंट रह चुके हैं, तो काफ़ी दिनों से अब हमीरपुर से ही एमपी बन रहे हैं। परंतु इस बार जो है जो एक निर्णायक कार्य होगा, निर्णायक जो है संघर्ष होगा और एकजुटता से, एक मत से हम वन साइडेड जो वोट हैं वो सतपाल रायजादा जी के पक्ष में डालकर ऊना का इस बार हम मेंबर पार्लियामेंट बनाएंगे। ये ऊना वालों ने इस बार ठान ली है और एक ही व्यक्ति जो है उसके लिए हमने प्रस्ताव भेजा है। उसको मेरी तो हाई कमांड से भी यही रिक्वेस्ट है, हिमाचल हाई कमांड से भी यही रिक्वेस्ट है और ऑल इंडिया हाई कमांड से भी यही रिक्वेस्ट है कि इस बार जो कैंडिडेट है, कांग्रेस जो है कैंडिडेट जो है सतपाल रायजादा जी को बनाएं और हम उनको एमपी देखें, यही हमारी इच्छा है।
जिला कांग्रेस के प्रस्ताव को लेकर पूछे गए सवाल का जवाब देते हुए पूर्व विधायक सतपाल सिंह रायजादा ने कहा कि हमीरपुर संसदीय क्षेत्र से केवल मात्र वही नहीं, बल्कि बहुत सारे वरिष्ठ कार्यकर्ता चुनाव लड़ने के इच्छुक हैं। पार्टी जिस पर विश्वास व्यक्त करेगी, उसकी जीत पक्की करने के लिए जमीन स्तर पर काम किया जाएगा। उन्होंने अपने गृह जिला के कांग्रेस कमेटी जिला अध्यक्ष सहित पाँचों ब्लॉक अध्यक्षों के द्वारा उनके पक्ष में प्रस्ताव पारित करने पर आभार व्यक्त किया। उन्होंने कहा कि अनुराग ठाकुर चार बार लोकसभा पहुँचने के बावजूद क्षेत्र में विकास करवाने में नाकामयाब रहे हैं।
सबसे पहले तो मैं अपने जिला के अध्यक्ष और ब्लॉक प्रधानों का धन्यवाद करना चाहूँगा कि उन्होंने मुझे इस काबिल समझा कि मैं लोकसभा का इलेक्शन के लिए मेरा नाम भेजा है। पर ओवरऑल बाद में जो कैंडिडेट आएगा वो जो है हाईकमान तय करेगी और हाईकमान सारे बिंदु देखकर कि हमीरपुर संसदीय क्षेत्र से किस क्षेत्र से जो है कांग्रेस का कैंडिडेट होना चाहिए, क्योंकि अनुराग जी खुद हमीरपुर से हैं तो हमीरपुर से कैंडिडेट कांग्रेस देना चाहती है या नहीं देना चाहती है, ये जमा माइनस का एक जो है वो कैलकुलेशन है। क्योंकि जब भी इलेक्शन जब होते हैं तो उसमें बहुत सारी चीज़ें देखी जाती हैं और कोई भी ऐसा नहीं है कि मैं ही एक ऐसा व्यक्ति हूँ या कोई और है। पार्टी के हजारों कार्यकर्ता जो है वो ये कैपेसिटी रखते हैं कि वो इलेक्शन अनुराग जी के सामने खड़ के लड़ सकते हैं और उनको हरा सकते हैं। क्योंकि जो एमपी का इलेक्शन होता है, सांसद का इलेक्शन होता है, वो कैंडिडेट नहीं लड़ता, वो वर्कर्स लड़ते हैं। कैंडिडेट हर घर के घर पे नहीं जा सकता है। तो वो कार्यकर्ता जो होते हैं वो अपने किस शिद्दत से अपने जो नुमाइंदा है उसके किस शिद्दत से उसकी बरकरी करनी है, किस शिद्दत से जो लड़ाई है वो भाजपा के खिलाफ या अनुराग जी के खिलाफ लड़नी है, वो तय करती है कार्यकर्ताओं के ऊपर सारी जो है वो बागडोर होती है। सो ये जो ब्लॉक प्रधानों ने भेजा है मेरा नाम, मैं इनका धन्यवाद करना चाहूँगा। पर मैं सभी को ये बोलना चाहूँगा कि कोई भी कैंडिडेट हो, हमने इस इलेक्शन को हर हालत में जीतना है, क्योंकि अनुराग जी ने पिछले 25 साल के आसपास जो है इनको सांसद बने हुए हो गए हैं। तो हमीरपुर की जो रेल पहुंचाने की बातें करते थे अनुराग जी, तो वहाँ हमीरपुर में कहाँ तक रेल पहुंची है, इसका हिसाब किताब अनुराग जी को देना चाहिए। जो बजट इनको हजार रुपया मिला पिछले उसमें, तो उसके बारे में बताएं कि हजार रुपये से कहाँ तक रेल पहुंचा पाएंगे। ये जो ऊना में रेल का आज अलग-अलग रेलों का उद्घाटन कर रहे हैं कि कभी बता रहे हैं कि हमने ये रेल चला दी है, कभी कहते हैं वो रेल चला दी है। ये सिर्फ एक लोगों के आंखों के आगे पर्दा डालने की बातें हैं जो लोग समझते हैं। ये सारा काम जो है कांग्रेस के सरकार में हुआ और ये ऊना तलवाड़ा जो रखी थी नींव, ये तलवाड़ा तक अभी तक नहीं पहुंच पाई है, क्योंकि बीच में बीजेपी की सरकार आई और आगे तक नहीं बढ़ा पाए हैं। और कांग्रेस की सरकार अगर आती है तो ये तलवाड़ा से जुड़ जाएगी। और इसके साथ साथ ये जो बात करते हैं हमीरपुर लाने की, हम हमीरपुर की बात नहीं कर रहे हैं, हम हमीरपुर भी पहुंचाएंगे और इस रेल लाइन को कांगड़ा तक पहुंचाएंगे।
दूसरी तरफ पूर्व विधायक सतपाल सिंह रायजादा ने केंद्रीय मंत्री और चार बार के लगातार सांसद अनुराग ठाकुर पर भी जमकर निशाना साधा। उन्होंने कहा कि केंद्रीय मंत्री को संसदीय क्षेत्र की जनता के सामने अपना रिपोर्ट कार्ड रखना होगा और बताना होगा कि उन्होंने चार बार सांसद बनकर इस लोकसभा क्षेत्र के लिए आखिर किया क्या है। उन्होंने कहा कि हमीरपुर की रेल लाइन के नाम पर लोगों के साथ भद्दा मजाक करते हुए केवल मात्र एक हजार रुपए का बजट उपलब्ध कराया गया। उन्होंने कहा कि 28 साल से हमीरपुर के संसदीय क्षेत्र में भाजपा के ही सांसद चुने जा रहे हैं और रेल लाइन को पड़ोसी राज्य के तलवाड़ा तक नहीं पहुंचाया जा सका है। पूर्व विधायक ने कहा कि कांग्रेस धर्म के नाम पर राजनीति नहीं करती, कांग्रेस की राजनीति विकास आधारित रही है। भारत को आजादी दिलाने से लेकर आज के दिन तक देश के विकास में कांग्रेस का महत्वपूर्ण किरदार रहा है। वहीं उन्होंने कहा कि अनुराग ठाकुर प्रदेश में आई आपदा के दौरान केंद्र से मदद करवाने में भी नाकाम साबित हुए हैं।
धर्म को राजनीति में लाना, ये हम मेरा अपना मानना है और हमारी पार्टी का मानना है कि धर्म का स्थान जो है वो राजनीति से बहुत ऊपर है। भगवान राम का नाम जो है वो राजनीति से ऊपर है और राम को या फिर धर्म को राजनीति में लाने से ये धर्म, हमारे धर्म को जिस तरीके से बांटा जा रहा है, चाहे वो धर्म के नाम पे हो, चाहे वो जात पात के नाम पर हो, जिस तरीके से ये राजनीति कर रहे हैं ये ज़्यादा दिन चलने वाली नहीं है। और मैं दावे के साथ कह सकता हूं कि इस बार अनुराग ठाकुर जी ये सीट हार कर जाएंगे। और मैं तो ये भी बोलता हूं कि सिर्फ हमीरपुर संसदीय क्षेत्र की बात नहीं है, जिस तरीके से सुखविंदर सिंह सुक्खू जी काम कर रहे हैं, जिस तरीके से उन्होंने आते ही, चाहे वो जो बच्चे अनाथ थे उनको सरकार उनकी माई बाप जिस तरीके से बनी है, और आज देखो आप कि जिनके माँ बाप नहीं है, आज वो 6000 के करीब बच्चे आज उनको पूरी की पूरी फैसिलिटी एक माँ बाप की तरह, जिस तरीके से माँ बाप अपने बच्चों को देते हैं, चाहे वो फीस हो उनकी, चाहे वो उनको जेब खर्चा हो, चाहे वो उनके कपड़ों के लिए खर्चा हो, ये सारा Himachal Pradesh की सरकार कर रही है, ये नियत दर्शाती है सुखविंदर सिंह सुक्खू जी की कि किस तरीके से वो हिमाचल के दुख दर्द को समझते हैं। आपदा की बात देखो, आपदा में किस तरीके से सुखविंदर सिंह सुक्खू जी ने काम किया और आपदा के नाम पर इन्होंने पता नहीं कितनी बार बोला होगा कि हम दे रहे हैं, दे रहे हैं। और जब विधानसभा में सुखविंदर सिंह सुक्खू जी ने एक मत पास करवाया कि हम इसको जो है डिजास्टर को नेशनल लेवल पे हम बात उठाएंगे कि इसको घोषित किया जाए, इस आपदा को राष्ट्रीय घोषित आपदा घोषित किया जाए, ताकि जो जिस तरीके से उत्तराखंड को पैसे मिले थे उस तरीके से Himachal Pradesh को भी अगर पैसे मिलते तो आज Himachal Pradesh को हम बहुत जल्दी अपने पैरों पे खड़ा कर सकते थे। लेकिन इन्होंने क्या किया, इन्होंने उस नाम तो लेते रहे, लोगों को बरगलाते रहे कि हम आपदा के ऊपर चर्चा करना चाहते हैं, लेकिन जब उस बिल के मामले में बात आई तो इन्होंने सिग्नेचर नहीं किए। सबसे पहले तो मैं बोलूंगा कि अनुराग जी को अपनी हिम्मत जुटाइए, मोदी जी को बोलिए कि जो बारह हजार करोड़ रुपया जो स्टेट को मिलना था, जो एजेंसियों ने तय कर रखा कि इतना हमारा नुकसान हुआ, वो दिलवाइए पहले, उन, उन, उनको उसको दिलवाएं, तब वो आके यहाँ पे इलेक्शन लड़ने की बात करें। वो तो पैसे आप दिलवा नहीं पाए और बात करते हैं आप बार बार संसद के हम जीत जाएंगे, हम जीत जाएंगे, और राम के सहारे के ऊपर जीतने की बात करते हैं। मैं ये बोलता हूं कि राम हमारे आराध्य है, हम राम की पूजा करते हैं, हम भगवान को जो है राजनीति में नहीं लाना चाहते हैं, हम जो है विकास की राजनीति करते हैं, हम जो है आम जनता की राजनीति करते हैं।
पंजाब केसरी टीवी के लिए ऊना से अमित शर्मा की रिपोर्ट।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube चैनल को Subscribe करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। इसी तरह के और भी अपडेट्स के लिए फॉलो करें हमारा इंस्टाग्राम पेज himachal dot kesari.